नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका हमारे चैनल EXAMSABHA में। और आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि राष्ट्रपति के कौन-कौन से कार्य होते हैं। कई बार आपसे एग्जामिनेशन पूछता है कि राष्ट्रपति के द्वारा जैसे अध्यादेश लाया जाता है तो यह किस तरह का कार्य है, किस तरह की शक्ति है राष्ट्रपति की। आप जानते हैं कि राष्ट्रपति के पास कार्यकारी शक्तियाँ भी होती हैं, मतलब कार्यपालिका से संबंधित शक्तियाँ भी होती हैं, विधायी शक्तियाँ भी होती हैं, आपातकालीन उपबंध भी होते हैं। तो इसी के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं, ये वीडियो इसी के लिए है। तो मैं टू द पॉइंट बताने की कोशिश करूँगा जो कि एग्जामिनेशन के लिहाज से महत्वपूर्ण हो। बताने के लिए तो बहुत कुछ है, कभी उसकी चर्चा अलग से करेंगे। तो राष्ट्रपति के कार्यों और शक्तियों की चर्चा कर रहे हैं। तो पहला आप समझिएगा कि कार्यकारी शक्तियाँ कौन-कौन सी होती हैं। तो आर्टिकल तिरपन फर्स्ट के तहत, क्लॉज के तहत संघ की निहित जितनी भी कार्यकारी शक्तियाँ हैं वो आपका राष्ट्रपति के अंतर्गत निहित होती हैं, ठीक है। और चौहत्तर एक के अंतर्गत यह कहा, आर्टिकल चौहत्तर एक के अंतर्गत यह कहा गया है कि इसके सलाह के लिए एक मंत्रिमंडल होता है, ठीक है। कहने का मतलब है कि कुल मिला के सिंपल सा मतलब यह है कि राष्ट्रपति के नाम पे होता है और मंत्रिमंडल करता है किसी भी कार्य को, कार्यपालिका की जितनी भी शक्तियाँ होती हैं। समस्त शासन के जितने कार्य होते हैं वो राष्ट्रपति के नाम पे ही होते हैं, चाहे वो प्रधानमंत्री की नियुक्ति हो या फिर किसी भी बड़े अधिकारी की केंद्र संघ में जो भी नियुक्ति होती है वो राष्ट्रपति के नाम पर ही की जाती है, ठीक है। मंत्रिमंडल की नियुक्ति हो गई, ये सारी नियुक्तियाँ किसके नाम पे होती हैं? राष्ट्रपति के नाम पे होती हैं। अंतर्राज्यीय परिषद का अगर गठन करना है, मान लीजिए कि कोई ऐसी समस्या है जिसमें कि ऐसा मालूम चलता है कि हमें दो या दो से अधिक राज्यों का एक कोई काउंसिल बनाने की आवश्यकता है, कोई मीटिंग बैठाने की आवश्यकता है, तो उसका जो परिषद का गठन होता है वो भी राष्ट्रपति के द्वारा ही किया जाता है। तो दो या दो से अधिक राज्यों से संबंधित जितने भी आपका मीटिंग बनेगी या फिर जो भी समूह बनेगा वो राष्ट्रपति के द्वारा ही उसका निर्माण होगा। अब इसके बाद अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के जो क्षेत्र होते हैं उसमें जो प्रशासन होता है उसका उस क्षेत्र की जो शक्तियाँ होती हैं वो आपका राष्ट्रपति के पास होती हैं। अब दूसरे नंबर पे आता है विधायी शक्तियाँ। तो संसद में बैठक को बुलाना या फिर संसद के सत्रावसान करना, ये दोनों ही शक्तियाँ राष्ट्रपति के द्वारा की जाती हैं। यह विधायी शक्ति है, ध्यान दीजिएगा। आपसे पूछता है कि संसद का सत्रावसान करना राष्ट्रपति की किस तरह की शक्ति है, तो वह विधायी शक्ति के अंतर्गत आता है। लोकसभा का विघटन करना, आप जानते हो कि हर पाँच साल बाद अगर मान लीजिए सिंपल तरीके से भी बात किया जाए तो लोकसभा जो है वो अब विघटित हो जाती है, उसके पहले भी संभावना बनी रहती है। तो इसमें राष्ट्रपति के द्वारा ही लोकसभा को विघटित किया जाता है, किसके आदेश पर? प्रधानमंत्री के आदेश पर। या फिर अगर मान लीजिए प्रधानमंत्री की आकस्मिक मृत्यु हो जाए तो उस समय भी राष्ट्रपति अपना निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र है। सदन के अध्यक्ष की नियुक्ति करना, चाहे वो राज्यसभा हो चाहे लोकसभा हो, मान लीजिए कि राज्यसभा लोकसभा में जो सदन का अध्यक्ष होता है वह अनुपस्थित है तो राष्ट्रपति के पास यह शक्ति होती है कि वह किसी भी मेंबर को उठा करके अध्यक्ष नियुक्त कर सकता है। विशेष कोई भी बिल है, ठीक है, तो उसमें पूर्वानुमति लेना पड़ता है, मतलब पहले से अनुमति लेनी पड़ती है कि क्या इस तरह का कोई बिल जो है क्या हम संसद में रख सकते हैं, तो उसके लिए राष्ट्रपति की, की परमिशन जरूरी होती है। राज्यपाल द्वारा राज्यों में विधेयक को कभी-कभी विचार के लिए राष्ट्रपति के पास भेज देते हैं।
जैसे मान लीजिए कोई भी ऐसा विधेयक किसी राज्य में लागू किया जाने वाला है जो कि जिसमें कि राज्यपाल सोचता है कि हाँ मुझे इसके लिए राष्ट्रपति के निर्णय की आवश्यकता या फिर राष्ट्रपति का विचार चाहिए, साइन चाहिए, तो उसका अधिकार भी राष्ट्रपति के पास होता है। राष्ट्रपति उसमें बाध्य नहीं होता है कि वो राज्य के किसी भी विधेयक को चाहे जब तक चाहे तब तक समय लेकर के उसमें परीक्षण कर सकता है या फिर उससे इनकार कर सकता है साइन करने के लिए, उसको वापस लौटा सकता है। आर्टिकल 123 के तहत अध्यादेश जारी करने का अधिकार, ऑर्डिनेंस जारी करने का अधिकार, यदि मान लीजिए कोई ऐसी समस्या आ गई कि हाँ ये बिल बहुत नितांत आवश्यक है और इसमें संसद के चर्चा के पहले ही इसको लागू करना जरूरी है, तो उस समय ऑर्डिनेंस जारी करने का अधिकार जो है वो राष्ट्रपति के नाम पर ही है। अब जैसे यूटी होते हैं, जितने भी आपने देखा होगा कि केंद्र शासित प्रदेश और क्षेत्र जो हो गए, उसका जो प्रमुख होता है, उसके जो कार्य होते हैं वो राष्ट्रपति के नाम पर ही किए जाते हैं। तीसरी शक्ति होती है वित्तीय शक्ति, तो यह आपका धन विधेयक हो गया, तो ऐसी शक्तियाँ, वित्तीय जो शक्तियाँ होती हैं उसका विधेयक के लिए सबसे पहले राष्ट्रपति की परमिशन की आवश्यकता होती है, तभी उस बिल को संसद में रखा जाता है। आप वित्त विधेयक के बारे में यह भी जानते हैं, धन विधेयक के बारे में, कि इसको लोकसभा में ही केवल डिस्कस किया जाता है, राज्यसभा में केवल डिस्कस करके उसका कोई ज़रूरी नहीं है कि राज्यसभा पारित करे ना करे, कोई दिक्कत नहीं है। आकस्मिक निधि का अगर प्रयोग करना है तो राष्ट्रपति की अनुमति आवश्यक होती है। केंद्रीय बजट हर साल राष्ट्रपति से साइन कराना जरूरी होता है, ठीक है, राष्ट्रपति की मतलब अनुमोदन लेना आवश्यक होता है। किसी भी अनुदान की अगर आवश्यकता पड़ती है तो उसकी जो डिमांड है वो राष्ट्रपति के द्वारा ही की जाती है। अब चौथी शक्ति होती है न्यायिक शक्ति, तो राष्ट्रपति जैसे सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट के जितने भी न्यायाधीश का नियुक्ति होती है वो राष्ट्रपति के नाम पर ही की जाती है। आर्टिकल 72 कहता है कि अगर कोई भी अपराधी है वो क्षमादान के लिए याचिका अगर दायर करता है, याचिका अगर मतलब क्षमादान की अपनी अर्जी देता है राष्ट्रपति को, तो राष्ट्रपति उसमें स्वतंत्र है निर्णय लेने के लिए, उसमें किसी अन्य की सलाह लेने की आवश्यकता राष्ट्रपति को नहीं है, उस पर सुनवाई स्वयं कर सकता है अपने विशेषाधिकार के अंतर्गत। अब मान लीजिए कि कोई भी सैन्य की बात करें तो सेना का जो सर्वोच्च अधिकारी होता है, सर्वोच्च सेनापति होता है, वो कौन होता है? राष्ट्रपति होता है। राष्ट्रपति के अंतर्गत ही तीनों सेनाओं के अध्यक्ष आते हैं, ठीक है। अब आपात उपबंध की बात करें तो राष्ट्रीय आपातकाल आर्टिकल तीन सौ बावन, राष्ट्रपति शासन जो राज्यों में कभी कभी लगाया जाता है, जैसे मान लीजिए कहीं पे चुनाव हुआ और वहाँ पे किसी को बहुमत नहीं मिला, कोई भी वहाँ पे सरकार बनाने के लिए सक्षम नहीं है, तो वहाँ पे राष्ट्रपति शासन लगाने का अधिकार आर्टिकल तीन सौ छप्पन के तहत बिना राष्ट्रपति के अनुमति के नहीं किया जा सकता। इसी तरीके से आर्टिकल 360 के तहत वित्तीय आपातकाल लगाने की जो कंडीशन है, जो शक्ति है, वो आपका एक तरह का आपात उपबंध के अंतर्गत आता है, वह राष्ट्रपति की ही शक्ति है। वीटो, आपने वीटो का नाम सुना होगा, इसके अंतर्गत ये होता है कि किसी विधेयक पर जो सहमति चाहिए तो उसमें चौवालीसवें संविधान संशोधन के अंतर्गत यह बात उल्लेखनीय की गई है कि राष्ट्रपति धन विधेयक को छोड़ करके किसी किसी भी विधेयक में वो एक बार उसको दोबारा विचार करके वापस भेज सकता है संसद में डिस्कस करने के लिए, लेकिन अगर धन विधेयक होता है तो उसको साइन करना ही पड़ता है, ठीक है, क्योंकि उसमें पूर्वानुमान पूर्वानुमति भी होती है, क्योंकि धन विधेयक को पहले राष्ट्रपति से साइन कराया जाता है, फिर उसके बाद संसद के पटल पर रखा जाता है। अब जैसे अध्यादेश जारी करने का अधिकार है तो वो आपका एक एक तरह से वीटो ही है, क्योंकि इसमें देखो संसद को बाईपास किया जा रहा है। अगर आपको कोई भी कानून देश में लागू किया जा रहा है तो उसमें संसद की अनुमति आवश्यकता नहीं है, तो इसका मतलब है कि यह वीटो ही है राष्ट्रपति का, जो कि आर्टिकल 123 के तहत किया जाता है।
अब हम यहाँ समझते हैं कि क्षमादान की जो शक्ति है उसको हम पांच पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। क्षमादान मतलब पांच तरीके का होता है। एक हो सकता है लघुकरण, परिहार, विराम, प्रविलंबन या क्षमा। कहने का मतलब है कि क्षमा, जैसे किसी को क्षमा याचिका उसने लगाई है राष्ट्रपति के पास, ठीक है, तो उसमें राष्ट्रपति कैसा फैसला ले सकता है, पांच तरीके के फैसले ले सकता है। पहला है आपका लघुकरण। कहने का मतलब है कि सजा की प्रकृति को चेंज कर देना। जैसे मान लीजिए किसी को चौदह साल का आपका आजीवन कारावास हुआ है, तो उसको चेंज करके जो मान लीजिए उसको मतलब कि कारावास के साथ में कार्य काम भी करना पड़ रहा है, वो वो सशक्त है, तो उसको चेंज करके वो सात साल में आप उसको कॉमन सजा में बदल सकता है। किसी को फांसी की सजा दी गई है तो उसको आजीवन कारावास में परिवर्तित कर सकता है। अगर उसकी प्रकृति में चेंज होता है तो उसको लघुकरण क्षमादान शक्ति कहते हैं। परिहार की बात का मतलब क्या है कि उसकी केवल मात्रा में बदलाव होता है, मतलब चौदह साल की सजा है तो सात साल की हो जाएगी। अब इसको फांसी है तो थोड़ी सी फांसी थोड़ी नहीं होगी, फांसी है तो फांसी ही रहेगी। अब विराम क्या होता है? विराम में होता है कि किसी विशेष परिस्थिति में सजा को कम कर देना। विराम का मतलब एकदम बंद नहीं कर देना, उसको थोड़ा कम करना। इसमें क्या होता है, जैसे कोई भी शारीरिक अपंग आदमी है, ठीक है, वो सक्षम नहीं है, तो ऐसा लगता है कि उसके ऊपर थोड़ा सा क्षमा याचिका पर सुनवाई करनी चाहिए, तो उसमें विराम के अंतर्गत राष्ट्रपति उस पर सुनवाई कर सकता है। प्रविलंबन का मतलब होता है कि कुछ समय के लिए सजा को टाल देना, विशेष परिस्थितियों में कुछ समय के लिए सजा को टाला जा सकता है, उसको प्रविलंबन कहते हैं। और लास्ट में आता है क्षमा। क्षमा का मतलब होता है कि पूर्णतया माफ़ कर देना। कहने का मतलब अगर मान लीजिए उसको फांसी की सज़ा दी गई है, उसको पूर्णतया माफ़ कर दिया जाता है, तो उसको कहते हैं क्षमा। इस तरीके से राष्ट्रपति के पास क्षमादान की पांच तरह की शक्तियाँ हैं। उम्मीद करता हूँ कि जितने भी शक्तियाँ आपका राष्ट्रपति के अंदर निहित हैं उसको मैंने संपूर्ण रूप से बताने की कोशिश की है। इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।